दोस्तों नमस्कार। संसद के भीतर 48 घंटों में ऐसा क्या हो गया जो एक झटके में लगने लगा कि bjp की राजनीतिक जमीन कहीं खिसक तो नहीं गई, क्योंकि bjp के पास ले देकर दो ही तो चीजें रही है। एक आरएसएस, यानी वैचारिक तौर पर उसने जो भी पाठ राजनीतिक शुद्धिकरण के जरिए पढ़ाया वही bjp की सबसे बड़ी पूंजी है। और दूसरी चीज है संगठन, bjp का अपना संगठन और स्वयंसेवकों की अपनी कतार, सभी मिल जाए तो इस देश के भीतर में राजनीतिक तौर पर बड़ी पुख्ता तौर पर bjp नजर आती है। और चुनाव के मैदान में 2014 के बाद से bjp के पास फिर दो ही तो चीजें थी। एक तरफ आरएसएस का hindutva था, उस hindutva के आसरे bjp लगातार खुद को हिंदूवादी पार्टी कहती रही और राजनीतिक तौर पर राज्यों के चुनाव हो या फिर केंद्र के चुनाव हो, hindutva के आसरे वोटों का ध्रुवीकरण करने में कभी कोई कोताही bjp ने बरती नहीं। और ध्यान दीजिए, hindutva के साथ साथ दूसरी जो चीज थी वह था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा। उस चेहरे के आसरे ही इस देश के तमाम राज्यों के चुनाव में bjp जीतती चली गई और इसका असर धीरे-धीरे यही हुआ कि bjp के वो तमाम कद्दावर नेता जिन्होंने बड़ी मेहनत मशक्कत के साथ अपनी राजनीति को साधा, bjp को फैलाया, संघ ने साथ दिया और उसका एक विस्तार होते चला गया। लेकिन जैसे ही दिल्ली की गद्दी पर नरेंद्र मोदी नजर आने लगे और उनके चेहरे के आसरे इस देश के भीतर में bjp की पहचान होने लगी, तो एक-एक करके हर राज्य के कद्दावर गायब होते चले गए। अब सवाल है कि उसी संसद के भीतर उसी चेहरे को लेकर और उसी hindutva को लेकर पहली बार राजनीतिक चोट सीधे तौर पर Rahul Gandhi ने जिस अंदाज में की, उसने एक झटके में bjp की राजनीतिक जमीन को हिलाकर रख दिया है। और यह राजनीतिक जमीन का हिलना सिर्फ केंद्र के चुनाव तक सीमित नहीं है, क्योंकि राज्य दर राज्य की परिस्थिति को अगर आप परखते चले जाइएगा तो अगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का चेहरा bjp के पार्टी के साथ, पार्टी के चुनाव चिन्ह के साथ अगर नहीं रेंग रहा है तो वो कहां चुनाव जीत सकती है। bjp का कोई भी व्यक्ति कहेगा अगर नरेंद्र मोदी नहीं होते तो बीते तीन जगहों पर जहां जीत मिली विधानसभा में, वो राजस्थान है, वो मध्य प्रदेश है, वो छत्तीसगढ़ है, वहां जीत मिल नहीं पाती।
और दूसरा सच यह भी है कि इस दौर में खुद नरेंद्र मोदी ने गुजरात मॉडल जिस तर्ज पर खड़ा किया, उसकी भी कोई काट इस दौर में निकलकर आती नहीं है। और इसी hindutva को नए तरीके से उत्तर प्रदेश के भीतर yogi adityanath ने अपने गवर्नेंस के जरिए परोसने की कोशिश की, लेकिन हर के साथ कहीं ना कहीं वही hindutva का तमगा लगातार रहा। और महाराष्ट्र के भीतर भी जब तक शिवसेना साथ खड़ी थी, वहां पर देखिए कोई दूसरी पॉलिटिकल पार्टी bjp और शिवसेना की जोड़ी को कहीं भी सेंध लगा नहीं पाती थी। वजह उसकी एक ही थी, एक ऐसा कॉकटेल, एक ऐसा वोट बैंक निर्माण होता था जो लगभग 50% तक पहुंच जाए, यानी 40-45 के करीब और 50 तक पहुंचने की स्थिति में विधानसभा चुनाव हो या लोकसभा चुनाव हो, यह स्थिति bjp के साथ महाराष्ट्र तक में रही। लेकिन एक झटके में संसद के भीतर जब खुले तौर पर Rahul Gandhi ने चेताते हुए कहा कि दरअसल आप हिंदू हैं ही नहीं, और सामने खड़े प्रधानमंत्री ने खड़े होकर कहा ये जिस तर्ज पर कर रहे हैं, कह रहे हैं, वो दरअसल इस देश में हिंदू समाज के लिए ठीक नहीं है, और उसका भी जवाब देने में Rahul Gandhi ने देर नहीं लगाई। दो संदेश बहुत साफ हैं। अगर 2024 के चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा नहीं चला, अगर 2024 के चुनाव के बाद hindutva की जो परिभाषा आरएसएस गढ़ रही है और bjp उसके हिसाब से चलती चली जा रही थी, अगर उसमें सेंध लग गई है तो फिर एक दो नहीं बल्कि छह राज्यों पर असर पड़ने वाला है। और छह राज्यों के विधानसभा में सिर्फ एक ही राज्य ऐसा है जहां पर इस वक्त bjp की सरकार नहीं है, लेकिन यह माना जा रहा था कि दरअसल bjp वहां चुनाव जीत जाएगी, वो राज्य झारखंड का है। लेकिन झारखंड में भी अब जिस तरीके से आदिवासी नेता हेमंत सोरेन को जेल में डाला गया, पांच महीने तक जेल में रखा गया, पूरा लोकसभा चुनाव बीत गया, वो जेल में रहे। पिछली बार जेल में नहीं थे, लेकिन पिछली बार से ज्यादा सीट इस बार जेएमएम भी जीत गई और congress भी जीत गई। यानी जेल में डालकर उनको नायक बनाने की स्थिति में राजनीतिक तौर पर bjp आकर खड़ी हो गई। और ये एक ऐसी परिस्थिति थी जिसने एक झटके में बतला दिया कि जिन छह राज्यों का जिक्र हो रहा है उसमें तीन राज्यों के चुनाव तो तुरंत होने हैं, तीन महीने के बाद, उसमें एक झारखंड है, उसके बाद महाराष्ट्र और हरियाणा है। इन तीन राज्यों के अलावे महत्वपूर्ण राज्य उत्तर प्रदेश और बिहार है। और यहां देखिए, बिहार में सिर्फ चेक एंड बैलेंस bjp नहीं, नीतीश कुमार बनाए हुए हैं जनता दल यूनाइटेड के जरिए, लेकिन वही जनता दल यूनाइटेड को हड़पने की कोशिश bjp क्यों नहीं करेगी और bjp ने क्यों करना शुरू नहीं कर दिया है, इसका जवाब आपके पास बिल्कुल नहीं होगा।
और दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश में जो राजनीतिक चूलें लोकसभा चुनाव में हिल गई और जो अंदेशा विधानसभा चुनाव के वक्त भी होने लगा था, जब अखिलेश जिस तरीके से जीत रहे थे और लोकसभा चुनाव में उस जीत का परचम बिल्कुल नए तरीके से लहरा गया, उसने एक संदेश बहुत साफ तौर पर दे दिया। उत्तर प्रदेश के सियासी समीकरणों में bjp के भीतर लखनऊ और दिल्ली में कोई बैलेंस नहीं है और एक दूसरे को गिराने के लिए bjp की अंदरूनी परिस्थितियां किस तेजी के साथ बन रही है, खड़ी हो रही है, यह उनकी अपनी रिपोर्ट में उत्तर प्रदेश की हार के बाद नजर आ गई। तो उत्तर प्रदेश में से अगर hindutva का जादू निकाल दीजिएगा तो फिर 80-20 का खेल yogi adityanath भी खेल नहीं पाएंगे। और जिस लिहाज से वोटों का समीकरण दिल्ली उत्तर प्रदेश को लेकर करती रही, वह भी छिन्न भिन्न हो जाएगा जो Rahul Gandhi कर चुके हैं। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि गुजरात को लेकर जो राजनीतिक प्रयोग 2002 के दंगों के बाद हुए हैं वहां पर, उसने पूरे तरीके से समाज को एक लिहाज से ना सिर्फ बांटा बल्कि राजनीतिक तौर पर तेवर इतने कड़े कर दिए bjp के भीतर कि bjp में वहां पर जो जनता युवा मोर्चा है भारतीय जनता पार्टी की, उसका जो नेता, उनके जो नेता हैं, उनकी ताकत के सामने वहां के विधायकों की भी कोई ताकत नहीं चलती है। और इसीलिए इधर संसद के भीतर जब Rahul Gandhi ने कहा हम आपको गुजरात में भी हराएंगे, और गुजरात के व्यापारी कह रहे हैं कि ये रईस और अरबपतियों के साथ में खड़े हैं, इसीलिए नोटबंदी और जीएसटी लाई गई, तो जरा उसके बाद एक झटके में गुजरात में क्या हुआ उसका एक दृश्य जरूर देखिए। पुलिस की मौजूदगी है और bjp के कार्यकर्ताओं का पत्थरबाजी कार्यक्रम है। राजनीतिक तौर पर जिस बात का जिक्र संसद के भीतर Rahul Gandhi bjp को निशाने पर लेते हुए कह रहे थे कि आप हिंदू पार्टी हो ही नहीं, आप हिंदू हो ही नहीं, क्योंकि हिंदू हिंसक नहीं हो सकता है, और उसका बिल्कुल नजारा खुले तौर पर गुजरात में नजर आ गया। तो क्या वाकई hindutva एक ऐसी पुख्ता जमीन के तौर पर bjp के साथ बनी हुई है जिसमें सेंध लग जाए तो गुजरात मॉडल भी धरधरा कर गिर जाएगा?
यह सवाल राजनीतिक तौर पर वहाँ के समीकरणों के मद्देनजर इसलिए ज़रूरी है। अब यह समझना कि ध्यान दीजिए, hindutva के सवाल पर इससे पहले आरएसएस समूचे देश में कूद जाती थी और राजनीति को निशाने पर लेती थी और उनके पीछे bjp के कार्यकर्ता निकलते थे। लेकिन इस बार आपने देखा नहीं होगा कोई स्वयंसेवक सड़क पर हो या आरएसएस के भीतर का गुस्सा आपको दिखाई देने लगे। bjp पर निशाना साधा गया, संघ का नाम लिया गया, प्रधानमंत्री मोदी को कहा गया आप hindutva का ठेका नहीं लिए हुए हैं, बावजूद इसके संघ हिला तक नहीं, bjp हिली। तो क्या इस दौर में जो hindutva का जिक्र जिस लिहाज से राजनीतिक वोट पाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दौर में bjp करती चली गई, अब उसे आरएसएस भी पसंद नहीं करती है क्या? क्योंकि Rahul Gandhi ने जिन सवालों को वहाँ पर उठाया, उन सवालों पर एक क्षण के लिए गौर करने की जरूरत है। और उसके बाद उन्होंने कहा गुजरात भी आपसे ले लेंगे। हमें लगता है ये दो परिस्थितियाँ एक-एक करके सुनिए। पहले hindutva को लेकर कैसे चोट हुई।
तो हमारे सारे के सारे महापुरुषों ने अहिंसा की बात की, डर मिटाने की बात की, और दूसरी तरफ और जो लोग अपने आप को हिंदू कहते हैं वो 24 घंटा हिंसा, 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 नफरत, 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 असत्य, सत्य, असत्य। आप हिंदू हो ही नहीं। हिंदू धर्म में साफ लिखा है सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए, सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए, सत्य से नहीं डरना चाहिए। अहिंसा हमारा प्रतीक है।
सही मायने में गुजरात ही hindutva की असल प्रयोगशाला रही है और उसको अपने तौर पर विस्तार मध्य प्रदेश में आरएसएस ने दिया, जिले दर जिले और पंचायत दर पंचायत। एक लिहाज से कहें तो मध्य प्रदेश के भीतर स्वयंसेवक जिस लिहाज से काम कर रहे हैं, उस लिहाज से वह गुजरात में काम नहीं कर रहे हैं। और गुजरात के भीतर तो विश्व हिंदू परिषद से जुड़े हुए प्रवीण तोगड़िया को भी राजनीतिक तौर पर कैसे दरकिनार किया गया, यह भी किसी से छुपा हुआ नहीं है। लेकिन गुजरात में चुनावी दौर में ध्यान दीजिए, bjp को लगभग 60% से ज्यादा वोट मिलते रहे हैं। पहली बार वो डगमगाई थी 2017 के विधानसभा चुनाव में और उस डगमगाने ने बतलाया था कि दरअसल bjp चुनाव हार भी सकती है। लेकिन अगर आप 2017 को याद कर रहे हैं तो फिर याद कीजिए, congress को लगभग इकतालीस बयालीस फीसदी वोट मिले थे और 77 सीटें मिली थी।
bjp को लगभग उनचास फीसदी वोट मिले थे और उनको निन्यानवे सीटें मिली थी। मामला फंस सा गया था अगर राजकोट और अहमदाबाद या कहें सूरत की सारी सीटें एक झटके में ना चली जाती, तब भी सवाल ईवीएम का उठा था, उठाया गया था। लेकिन आज उसकी बात करने की जरूरत नहीं। सवाल तो उस राजनीतिक प्रयोगशाला का है जहां पे चुनाव जीतने की राजनीति और hindutva के आसरे राजनीति को खड़ा करने की सोच, इन दो परिस्थितियों में आपको तीन राज्य दिखाई देंगे। गुजरात है, मध्य प्रदेश है और उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश के भीतर का राजनीतिक प्रयोग हिंदू महासभा से निकले yogi adityanath के आसरे बांधा गया, क्योंकि अपने तौर पर आरएसएस घुसपैठ उत्तर प्रदेश में कर नहीं पा रही थी, लेकिन गोरखपुर धाम से जिस लिहाज से yogi adityanath काम कर रहे थे उनको वो स्पेस आरएसएस ने दिया। लेकिन जब Rahul Gandhi ने सवाल यह कहकर उठाया कि आपके hindutva के साथ तो कॉरपोरेट का मिश्रण है, इसीलिए उन्होंने खुले तौर पर चिता डाला कि हम आपको गुजरात में भी हरा देंगे।
मैं जाता रहता हूं और आपको गुजरात में हराएंगे इस बार। आप लिख के ले लो, लिख के ले लो, आपको ऑपोजिशन इंडिया गठबंधन गुजरात में हराने जा रहा है।
दरअसल गुजरात में bjp के बिल्कुल अनुकूल एक तरफा परिस्थितियां हैं और यह माना जाता रहा है कि congress के भीतर अभी तक कोई नेता निकलकर नहीं आया जिसके आसरे गुजरात में congress का कैडर खड़ा हो सके। पहली बार यह नजरिया अगर पार्लियामेंट के भीतर सीधे तौर पर सामने बैठे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो गुजरात से आते हैं और सामने बैठे देश के गृह मंत्री अमित शाह जो गुजरात से आते हैं और चुनावी बिसात बिछाने में वो माहिर हैं, उनको चुनौती दे रहे थे Rahul Gandhi ठीक सामने से खड़े होकर। तो संगठन के तौर पर गुजरात के भीतर congress मजबूत है बनिस्पत मध्य प्रदेश के। लेकिन यहां से दो और राज्यों का जिक्र जरूरी है, एक उत्तर प्रदेश और एक महाराष्ट्र। उत्तर प्रदेश के किले को ढहने में देर लगेगा नहीं। एक तो लखनऊ और दिल्ली की दूरी, एक yogi adityanath की अपनी जातीय समीकरण की समझ और दूसरी तरफ दिल्ली में नरेंद्र मोदी और अमित शाह की जातीय समीकरण की समझ। एक तरफ गवर्नेंस के तौर तरीके, दूसरी तरफ दिल्ली के जरिए उत्तर प्रदेश को चलाने की सोच। इस टकराव के समानांतर सांगठनिक तौर पर समाजवादी पार्टी बड़ी पुख्ता तरीके से जिले दर जिले फैली हुई है और पहली बार जो प्रयोग राजनीतिक तौर पर हुआ उसमें समाजवादी पार्टी सिर्फ यादव के इर्द गिर्द नजर नहीं आई और यही बड़ी वजह भी है कि ब्राह्मण वोट भी टूटा और दलितों का वोट बैंक भी अखिलेश के साथ गया, जो इंडिया गठबंधन के साथ ही सहयोगी थे। और इसका एहसास Rahul Gandhi को बाखूबी है और वो जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में congress का संगठन नहीं बल्कि समाजवादी पार्टी के जरिए इंडिया गठबंधन का पूरा का पूरा संगठन अगर काम करेगा तो फिर कोई मुश्किल होगी नहीं। तो क्या गुजरात और क्या उत्तर प्रदेश, और इसके बाद जब आप महाराष्ट्र की दिशा में बढ़ते हैं तो एक सवाल आपके जहन में फिर आएगा। महाराष्ट्र के भीतर तो शिवसेना टूट चुकी है और महाराष्ट्र की शिवसेना की हकीकत तो यह है कि राजनीतिक तौर पर उद्धव ठाकरे और एकनाथ शिंदे दोनों अपने बूते अकेले चुनाव कभी नहीं जीत पाएंगे, जैसे bjp अपने बूते चुनाव नहीं जीत सकती है। दोनों को कुछ ना कुछ चाहिए। ये कुछ ना कुछ की परिस्थिति यह है कि उद्धव ठाकरे जब congress और एनसीपी के साथ होते हैं तो उनका वोट परसेंटेज 16.52% होता है, ध्यान दीजिए इस पे। और दूसरी तरफ एकनाथ शिंदे bjp के साथ और अजीत पवार की एनसीपी के साथ होते हैं तो उनका वोट होता है 12.95। दोनों को मिला दीजिएगा तो यह 29% पार कर जाएगा। जब bjp और शिवसेना एक साथ थी, शिवसेना टूटी नहीं थी, उस दौर को याद कीजिएगा तो शिवसेना ने कभी 23% 24% के आगे वोट गया ही नहीं, लेकिन अब 5 से 6% का इजाफा हो गया। यानी कहीं एक राजनीतिक गठजोड़ दोनों को लाभ पहुंचाता है। लेकिन अगला सवाल उस bjp का है जो कि अपने उस राजनीतिक मॉडल पर चलती रही कि अगर महाराष्ट्र में वोट को साधना है और शिवसेना साथ खड़ी है तो उनका संगठन, उनकी राजनीतिक सोच, हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे और उसके साथ साथ खुद आरएसएस की मौजूदगी महाराष्ट्र में, और ये तमाम परिस्थितियों ने बार-बार वहां की परिस्थिति में खुद को जो लाकर खड़ा किया वो लगभग 49-50% वोट के इर्द गिर्द लाकर हमेशा खड़ा किया। इसीलिए congress और एनसीपी दो दशकों में खत्म सी होने लगी, ऐसा लगने लगा कि वो खत्म हो गई। विलासराव देशमुख आखिरी चेहरे थे जो congress के चेहरे थे, शरद पवार भी चूकते चले गए। लेकिन अब सवाल उस hindutva का है जिस hindutva के आसरे Rahul Gandhi ने पार्लियामेंट के भीतर जो चोट की, उस चोट की बाखूबी राजनीतिक परिस्थितियों को किसी दूसरे ने पकड़ा या नहीं पकड़ा, लेकिन उद्धव ठाकरे ने पकड़ लिया। और उद्धव ठाकरे ने राजनीतिक तौर पर बहुत साफ संदेश दे भी दिया कि दरअसल bjp जो hindutva का जिक्र करती है वो hindutva है ही नहीं, और यह पूरा का पूरा ढोंग है राजनीतिक तौर पर इस दिशा में वह कह रहे हैं। यानी bjp जिस hindutva के आसरे इस देश के बहुसंख्य वोटरों को जो मैसेज देती चली आई और कभी महाराष्ट्र में साथ शिवसेना ने साथ दिया, अब वो बाला साहब ठाकरे की विरासत को लिए उद्धव ठाकरे जब बोलते हैं यह bjp hindutva है ही नहीं इसके साथ, और राहुल ठीक कह रहे हैं, तो यह मैसेज महाराष्ट्र की राजनीति में उस हिंदू वोट बैंक की दिशा में जाएगा जहां पर हर कोई सवाल तो पूछेगा कि कैसे बाला साहब ठाकरे की तस्वीर को लेकर एकनाथ शिंदे चुनाव लड़ें और आपको हम वोट दे दें, कैसे अजीत पवार को आप साथ ले लें जिन पर आप करप्शन के चार्ज लगाते रहे, जिनके साथ खड़े प्रफुल्ल पटेल हैं उनके केसेस को आप वापस ले लेते हैं, कैसे आपके साथ खड़ा हुआ जाए। यानी मॉरल यानी नैतिक तौर की परिस्थिति और वैचारिक तौर की परिस्थिति, और इन दोनों परिस्थितियों के बीच खुद प्रधानमंत्री का चुनावी चेहरा, क्योंकि महाराष्ट्र एक ऐसी जगह है जहां पर प्रधानमंत्री मोदी जिन जिन जगहों पर गए उसमें लगभग बहत्तर फीसदी में हार मिली, और यही वो परिस्थिति है कि खुद bjp 28 सीटों पर चुनाव लड़ती है और उसे सिर्फ 9 सीटों पर जीत मिलती है। ऐसी स्थिति तो किसी की नहीं हुई। ऐसी स्थिति अजीत पवार की हुई, 4 सीटों पर लड़ी, 1 सीट जीत पाई। आप 28 पे लड़े, 9 पर जीत पाए। congress 17 पे लड़ी, तेरह, 13 पर जीत गई। शरद पवार 10 पे लड़े, 8 सीट जीत गए। शिवसेना उद्धव ठाकरे 21 पे लड़े, 9 जीत गए। यानी ध्यान दीजिए तो bjp का सबसे पुअर रिजल्ट उस दौर में आया जब प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे के आसरे एक स्वर्णिम परिस्थिति 400 पार की बनाई जा रही थी, उसी महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में उनका किला ढह गया। और इसीलिए उद्धव ठाकरे जब ये कह रहे हैं तो समझ चुके हैं आने वाले वक्त में 3 महीने के बाद ना तो प्रधानमंत्री मोदी का चेहरा महाराष्ट्र में चलने वाला है और ना ही hindutva का कोई राग यहां पर bjp के भरोसे गूंजने वाला है।
अगर आपको ऐसा लगता है कि कल राहुल जी ने hindutva का अपमान किया है तो मैं नहीं मानता, क्योंकि उन्होंने साफ स्पष्ट शब्दों में कहा जो बात मैं कहते आया हूं कि भाजपा यानी hindutva नहीं है। हम भी हिंदू हैं और हम में से कोई भी hindutva का अपमान करेंगे नहीं और hindutva का अपमान सहेंगे भी नहीं, और उसमें राहुल जी भी आते हैं जो अपमान करेंगे भी नहीं और सहेंगे भी नहीं। आज जो एक फेक नैरेटिव, उन्हीं का शब्द है, जो फैलाया जा रहा है कि bjp मतलब ही hindutva नहीं, हमारा hindutva पवित्र है, हमारा hindutva bjp तो उसके आसपास भी नहीं आ सकती। hindutva तो एक उन्होंने एक नकाब बनाया है लोगों को उल्लू बनाने के लिए।
यानी महाराष्ट्र की स्थिति हो, गुजरात की स्थिति हो, उत्तर प्रदेश की स्थिति हो, बिहार की स्थिति हो, झारखंड की स्थिति हो, और छठा राज्य हरियाणा है।
हरियाणा की अपनी परिस्थिति ने इस लोकसभा चुनाव में 2024 में bjp को बुरी तरह तोड़ दिया। यानी परसेंट ऑफ वोट जो तकरीबन 8 से 10 परसेंट का गैप रहता था वो सिमट गया 2 से 3 परसेंट पर। और पांच-पांच लोकसभा की सीट जीतने से ज्यादा महत्वपूर्ण है कि अगर आप हरियाणा के भीतर की विधानसभा सीटों का आकलन करेंगे तो लगभग 60% सीट विधानसभा की congress के हक में है और वहां पर किसी दूसरे गठबंधन की जरूरत नहीं है। लेकिन एक बड़ी बात हरियाणा में और परिवर्तन को लेकर है, पहली बार हरियाणा बिल्कुल आमने सामने देखने की स्थिति में है, वो रीजनल फोर्स को कहीं स्पेस अब देना नहीं चाहता है। इसीलिए जो जेजेपी की मौजूदगी विधानसभा में नजर आती थी वह एक झटके में इस लोकसभा में गायब हो गई। और अब विधानसभा चुनाव जो 3 महीने के बाद होने हैं, अगर उसको आप परखना शुरू कीजिएगा कि कौन सी स्थिति हरियाणा में बनती है, तो 2019 का आकलन करने की गलती अब ना करें, क्योंकि लगभग 15% वोट तब जेजेपी को मिला था, 36% वोट bjp को मिला था, 28% congress को मिला था। लोकसभा में देखिए है ही नहीं कहीं जेजेपी, bjp 46% पर है तो 43.5% पर congress खड़ी है। यह राजनीतिक परिस्थिति का असर आपको झारखंड में भी दिखाई देगा, क्योंकि झारखंड के भीतर bjp ने बहुत शालीनता के साथ बाबूलाल मरांडी को अपने साथ ले लिया। उनकी जो पार्टी जेवीएम थी वो मर्ज कर गई, लगभग 6% वोट उनके पास, आसू जो है उसके पास लगभग 8% वोट, इन दोनों को मिलाइएगा तो 14% वोट बड़ा मायने रखता है। और bjp अपने बूते वहां पर लगभग 33%, तो आप कहेंगे सब कुछ तो हो गया, लेकिन लोकसभा चुनाव में जैसे ही आप आएंगे, ध्यान दीजिए तो अपने तौर पर जेएमएम और congress दोनों ने मिलकर तकरीबन 35% के लगभग वोट को पकड़ लिया। सवाल फिर वही है, आदिवासी, hindutva और प्रधानमंत्री का चेहरा। आदिवासियों की जमीन भी वहां पर उन्होंने राजनीतिक जमीन भी गंवा डाली, हेमंत सोरेन को जो दरकिनार किया। और इस पूरी प्रक्रिया के भीतर एक और बड़ा मुद्दा है, अगर hindutva गायब हो रहा है, अगर hindutva नहीं चलेगा, आरएसएस तब क्या करेगी? आरएसएस को लेकर सवाल bjp के अध्यक्ष जेपी नड्डा ने ही उठाया था। और स्थिति ऐसी आ गई कि पहली बार पार्लियामेंट के भीतर जेपी नड्डा बैठे हुए हैं और राज्यसभा में धनखड़, देश के उपराष्ट्रपति, स्पीकर, वो ये कहते हैं कि उन्होंने 25 बरस पहले आरएसएस ज्वाइन कर ली थी, आरएसएस का एकलव्य वो हो गए थे, यानी वैचारिक तौर पर सही, लेकिन 25 बरस पहले वो congress में थे। 2003 में उन्होंने bjp ज्वाइन की, उससे पहले वो congress में थे, लेकिन 25 बरस पहले चले जाइएगा तो 1999 का जिक्र होगा, उन्नीस सौ अंठानवे का चुनाव वह झुंझुनू से हार गए थे। सुनना चाहिए जो ये कह रहे हैं, किस तरीके से आरएसएस को जीवित करने के लिए अब इस देश के भीतर में उपराष्ट्रपति भी लग गए हैं।
माननीय नड्डा जी, मैं बताना चाहता हूं कि आज से करीब 25 साल पहले सदस्य न होने के बाद मैं आरएसएस का एकलव्य बन गया। और क्यों बना? तपस्वी लोग हैं, राष्ट्रभक्त हैं, समर्पण की भावना उत्कृष्ट है, दूसरे विचार को ग्रहण करते हैं। और मैं तो आश्चर्यचकित हूं कि खुद के अलावा देश की सोचते हैं, समाज की सोचते हैं।
तो जिस आरएसएस की जरूरत bjp को नहीं, उसी bjp के अध्यक्ष के सामने देश के उपराष्ट्रपति बतौर स्पीकर राज्यसभा में अगर ये कह रहे हैं तो जरा उस संकट को समझिए कि आने वाले वक्त में सवाल hindutva के खिसकने के साथ bjp की राजनीतिक जमीन और आरएसएस की विचारधारा का खत्म होना एक झटके में पूरे के पूरे उस सोच को कंगाल बना देगा जिस पर प्रधानमंत्री मोदी खड़े थे। और प्रधानमंत्री मोदी अपने चेहरे के आसरे लगातार ये बताते रहे कि वही हैं तो चुनाव में जीत मिलेगी। यानी राजनीतिक तौर पर अस्तित्व का संकट bjp के साथ इन छह राज्यों में हार के साथ कहीं बड़ा होगा। सवाल ये नहीं है कि कौन रहेगा कौन जाएगा, सवाल तो उस पूरी विचारधारा जो एक लंबे वक्त से सींची गई उसके ढहने का है। और ढहने का संकट क्या होता है आज ये राज्यसभा में तो तब नजर आया जब congress अध्यक्ष mallikarjunkharge, जो कि प्रतिपक्ष के नेता के तौर पर राज्यसभा में थे, वो बताना चाहते थे कि दरअसल संविधान का विरोध तो 1950 से आरएसएस करती रही, यानी राजनीतिक तौर पर उस समय जनसंघ और आरएसएस के लोग विरोध कर रहे थे और उनके उस फैक्ट को रखने पार्लियामेंट के पटल पर नहीं दिया गया, इसीलिए समूचा विपक्ष बाहर निकल गया, बायकॉट कर गया। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर प्रधानमंत्री जवाब दे रहे हैं और पूरा विपक्ष बाहर चला गया। और बाहर निकलकर जो जानकारी mallikarjunkharge ने दी वो क्यों बाहर आए? क्योंकि वो फैक्ट रखना चाहते थे। वो फैक्ट क्या था?
पर में आरएसएस के जो मुखपत्र है ऑर्गेनाइजर, 30 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास में अंक में संपादकीय में लिखा था। ये ऑर्गेनाइजर तो ऑथेंटिक पेपर है उनका, ये उनका ऑफिशियल, अ, पेपर है, उसमें ये लिखा गया था भारत के इस नए संविधान की सबसे बुरी बात यह है कि इसमें भारतीय कुछ भी नहीं है। प्राचीन भारत के अद्भुत संवैधानिक विकास के बारे में इसमें कोई जिक्र ही नहीं है। आज तक मनुस्मृति में दर्ज मनु के कानून दुनिया की प्रशंसा का कारण है। ये किसने कहा? ये ऑर्गेनाइजर ने, आरएसएस ने, जनसंघ के जो लोग थे उस वक्त उन्होंने कहा। और।
अब आप सोचिए, राहुल ने सिर्फ आरएसएस की नब्ज को पकड़ा, Rahul Gandhi ने सिर्फ प्रधानमंत्री मोदी की उस राजनीतिक जमीन को पकड़ा, राहुल ने सिर्फ bjp जिस विचारधारा पे खड़ी है उसको टटोला भर, और ढहढाती हुई पूरी पॉलिटिकल पार्टी एक झटके में नजर आने लगी। और उसकी वजह तीन है, यानी इन छह राज्यों में जो महाराष्ट्र है, हरियाणा है, झारखंड है, उत्तर प्रदेश है, बिहार है और गुजरात भी है, जो कि पूरे तरीके से उसी hindutva मॉडल पे खड़ा हुआ है जो ढहढाने की स्थिति में एक झटके में आ सकता है अगर वहां का व्यापारी तबका पूरे तरीके से खिलाफ हो जाए, जो वो नजर आने लगा है। वहां पर जो निचला तबका है, जो ओबीसी पिछड़ा तबका है, वो अगर निकल कर आ जाए, और खास तौर से उसके साथ परिस्थिति जुड़ी हुई है कि अगर जातीय समीकरण इस लिहाज से चल निकला तो कैसे टिकेंगे, और इसके आसरे दरअसल वो संविधान है जिस संविधान का जिक्र लगातार इस बात को लेकर हो रहा है कि bjp विरोध करती रही है। और तीसरी परिस्थिति तो खुद बीते 10 बरस में देश अभ्यस्त हो गया, bjp मतलब नरेंद्र मोदी, और जब नरेंद्र मोदी नहीं तो bjp का कोई मतलब नहीं। और ये पाठ अभी भी पढ़ाया जा रहा है और ये गलती bjp के भीतर प्रधानमंत्री मोदी के उस चेहरे के आसरे लगातार हो रही है, क्योंकि इस दौर में bjp पर कब्जा गुजरात का है और इसीलिए कोई सुगबुगाहट कहीं हो नहीं पाती है। लेकिन जब किले ढहेंगे तो बचेगा कौन, वह आप उंगलियों पर गिन नहीं पाएंगे, क्योंकि एक झटके में बरसों बरस से तैयार की गई पॉलिटिकल पार्टी और संगठन यानी स्वयंसेवकों की कतार यानी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, वह सोच ढहेगी। और उस सोच के ढहने का मतलब होगा लंबे अरसे तक कहीं ना कहीं गायब हो जाने की परिस्थितियों की शुरुआत हो जाना। क्या वाकई ये हवा इस दिशा में बह चुकी है? 48 घंटों के भीतर संसद का नजारा तो यही बतलाता है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।